नमस्कार, आप देख रहे हैं CWB Hindi News.
पहाड़ी क्षेत्रों में गिरने वाली बर्फ के चलते मैदानी इलाकों में भी दिनों दिन ठंड बढ़ती जा रही है। खासकर रात के तापमान में गिरावट दर्ज की जा रही है, जिसके चलते लोगों को शीतलहर का एहसास होने लगा है। विशेषज्ञों के अनुसार आगामी दो से तीन दिनों तक मौसम परिवर्तनशील रहेगा। आगामी दिनों में जहाँ बादल छाए रहने और हल्की बारिश की संभावना भी जताई जा रही है, उधर चिकित्सक बुजुर्गों को सुबह व शाम की सैर न करने और संतुलित आहार का सेवन करने की सलाह दे रहे हैं। जननायक जनता पार्टी ने आगामी पंचायत और नगर निगम चुनावों के लिए अलग अलग दो कमेटियों का गठन किया है। इन दोनों कमेटियों में पार्टी के नौ वरिष्ठ नेता शामिल होंगे। दोनों कमेटियां पंचायत और नगर निगम चुनावों को लेकर जल्द पार्टी के पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं से विचार विमर्श करके अपनी अपनी रिपोर्ट तैयार करेंगी और पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष डॉक्टर अजय सिंह चौटाला को सौंपेंगी। कमेटी में शामिल वरिष्ठ नेता पंचायत तथा नगर निगम चुनाव को जेजेपी द्वारा कैसे लड़ा जाए, इस बारे में अपनी पूरी रिपोर्ट तैयार करेगी। यह निर्णय जेजेपी के राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में लिया गया है। प्रदेशवासियों के लिए सीएम का संदेश, अभी भी कोविड बन रहा चुनौती, चाहे विद्यार्थी हों या फिर किसान, बरते सावधानी। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रदेशवासियों को संबोधित करते हुए तीन विषयों पर फोकस बनाए रखा। उन्होंने जिसमें कोरोना संक्रमण से बचाव, किसानों, सरकारी कर्मियों से अपील की। मुख्यमंत्री ने कोविड की अंतर्राष्ट्रीय चुनौती की ओर ध्यान दिलाया। व कर्मियों से कहा कि इस वक्त की नजाकत को समझे, मांगों के लिए फिर भी वक्त मिलेगा। सीएम ने विद्यार्थियों की ऑनलाइन पढ़ाई का जिक्र करते हुए कहा कि भले ही इस दौरान पढ़ाई को किसी तरह से सुचारू रखे हुए हैं, लेकिन काफी बच्चे इस तरह के भी हैं जिनके पास में साधनों का अभाव बना हुआ है। सीएम ने कोरोना को हराने का संकल्प दोहराया, साथ ही कोरोना वैक्सीन आने तक सावधानी बरतने की भी अपील की है। देश के स्टार रेसलर बजरंग पूनिया व महिला पहलवान संगीता फोगाट 25 नवंबर को शादी के बंधन में बन जाएंगे। वहीं बबीता फोगाट भी मां बनने वाली है। उन्होंने इसकी जानकारी सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरिए दी है। बजरंग पूनिया व महिला पहलवान संगीता फोगाट की शादी की तमाम रस्में चरखी दादरी के गांव बलाली में होंगी। कोरोना को देखते हुए शादी समारोह में केवल परिवार व रिश्तेदार ही शामिल होंगे। परिवार के लोग शादी की तैयारियों में जुटे हैं। पहलवान बजरंग पूनिया मूल रूप से झज्जर जिले के गाँव खुर्द के रहने वाले हैं, जो फिलहाल सोनीपत में रहते हैं। महिला पहलवान संगीता फोगाट दादरी जिले के गांव बलाली की रहने वाली है। हरियाणा के गृह एवं स्वास्थ्य मंत्री अनिल विज का कहना है कि बढ़ते संक्रमण व मरीजों को देखते हुए हमारे पास दो ही विकल्प हैं, सख्ती करें या फिर लॉकडाउन लगाया जाए। अनिल विज ने राज्य के सभी जिला उपायुक्तों, पुलिस कमिश्नर और पुलिस अधीक्षकों को कड़े आदेश जारी कर दिए हैं। एक एक गतिविधि, फिर चाहे वो धार्मिक, सामाजिक और इंडस्ट्रीज या जहां पर भी भीड़ इकट्ठा हो रही हो, वहां जाकर चेकिंग करें। कोरोना के बचाव के नियमों का सख्ती से पालन कराएं। अनिल विज ने कहा कि कांग्रेस पार्टी टूटने के कगार पर पहुंच गई है। विज ने कहा कि कोरोना काल में बेहतर काम करने वालों को हम एसएम डिस्क से सम्मानित करेंगे। इसमें पुलिस कर्मियों को उनकी नौकरी में भी फायदा मिलेगा।
केंद्र सरकार द्वारा बनाए गए नए कृषि कानूनों का लगातार विरोध कर रहे किसानों ने अब आर पार की लड़ाई लड़ने का मूड बना लिया है। भारतीय किसान यूनियन अम्बावता के हरियाणा अध्यक्ष अनिल नांदल बल्लू प्रधान ने सरकार को चेतावनी देते हुए बताया कि तीन कृषि बिलों के विरोध में 26 नवंबर को दिल्ली मार्च के तहत रामलीला मैदान में अनिश्चितकालीन धरना प्रदर्शन किया जाएगा, जिसमें देश भर के किसान भारी संख्या में शामिल होंगे। उन्होंने कहा कि भाजपा सरकार जो काले कानून लेकर आई है वह सिर्फ पूंजीपतियों को लाभ पहुंचाने के लिए है। आज सरकार की जन विरोधी नीतियों के चलते हर वर्ग में भारी रोष है। उन्होंने कहा कि इसमें बड़ी शर्म की क्या बात होगी कि जब देश का अन्नदाता ही अपनी फसलों की उचित लागत को लेकर सड़कों पर पुलिस की लाठियां खाने को मजबूर हो। उन्होंने यह भी कहा कि यदि उन्हें राजधानी में नहीं घुसने दिया जाता तो दिल्ली जाने वाली सड़कों को जाम कर दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि किसानों को प्रदर्शन की अनुमति दी जाती है या नहीं, लेकिन किसान धरना प्रदर्शन में अवश्य पहुंचेंगे। नांदल ने कहा कि हम नहीं जानते कि प्रदर्शन कितना लंबा चलेगा, लेकिन हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती। किसान तीन से चार महीने तक रुकने का प्रबंध कर रहे हैं। हरियाणा के 228 प्राथमिक और 43 मिडिल स्कूल नए शैक्षणिक सत्र से पहले निकट के स्कूलों में मिला दिए जाएंगे। सरकार ने 10 या इससे कम विद्यार्थियों वाले स्कूलों को बंद करने का निर्णय लिया है। इसके लिए लंबे समय से होमवर्क चल रहा था, जिसे अब अंतिम रूप दे दिया गया है। 228 प्राथमिक स्कूलों के तीन सौ पिचासी और मिडिल स्कूलों के क्षेत्र अध्यापकों को भी दूसरे स्कूलों में स्थानांतरित किया जाएगा। हरियाणा में रविवार को कोरोना के दो हज़ार दो सौ उनासी नए मामले आए, जबकि 25 संक्रमितों की मौत हुई। कोरोना मरीजों का रिकवरी रेट 90 फीसदी से नीचे चला गया है। डेढ़ सप्ताह पहले यह 90 प्रतिशत से ऊपर था। रविवार को कोरोना के 2235 मरीज ठीक होकर घर लौटे। गुरुग्राम में सबसे अधिक छह सौ उनचास व फरीदाबाद में पाँच सौ अठानवे नए मामले सामने आए। हिसार में एक सौ साठ व सोनीपत में एक सौ अट्ठाईस नए केस मिले। रिकवरी रेट नवासी दशमलव छह तीन प्रतिशत हो गया है। अभी तक कुल दो हजार एक सौ अट्ठासी लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं बीस हजार तीन सौ चौवालीस सक्रिय मामले पूरे प्रदेश में अभी हैं। कोरोना काल की शुरुआत से ही पुलिस प्रशासन की सख्ती का गवाह रहा बहादुरगढ़ का दिल्ली हरियाणा बॉर्डर एक बार फिर कोरोना को लेकर सावधानी की याद दिला रहा है। रविवार को छुट्टी के बावजूद दिल्ली में जाने वाले लोगों की संख्या कम नहीं थी, मगर दो चार दिन पहले के मुकाबले तस्वीर बदली हुई थी। दिल्ली में दाखिल होने से पहले अब हर कोई मास्क संभाल रहा है। वजह है बिना मास्क के चालान का दो हजार ही होना। हालांकि लापरवाही बरतने वाले कुछ लोग अभी भी हैं, उनके चालान भी कट रहे हैं। दिल्ली में बिना मास्क का चालान पाँच सौ रुपए से बढ़ाकर अब दो हजार रुपए किए जाने का असर यहाँ पर जरूर दिख रहा है। दिल्ली में कदम रखने से पहले लोग मास्क संभालते नजर आ रहे हैं। आखिरकार पंजाब में रेल सेवा बहाल हो रही है और आज से राज्य में रेल पटरियों पर ट्रेनें दौड़ेंगी। आज मालगाड़ियों का परिचालन शुरू हो रहा है और कल यानी मंगलवार से यात्री भी चलेंगे। किसान संगठनों की ओर से पंजाब में सभी रेलगाड़ियां चलाने को लेकर दी गई सहमति के बाद पंजाब में ट्रेनें चलनी शुरू हो रही हैं। गाड़ियों के परिचालन के लिए राज्य में जालंधर रेलवे स्टेशन से फिरोजपुर, होशियारपुर और नवांशहर रेल लाइन पर इंजन चलाकर ट्रायल लिया गया। टिकट रिजर्वेशन के बारे में भी आज यानी सोमवार को फैसला ले लिया जाएगा।